जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सबके बीच लेकर आऊँ एक अप्रेंटिसशिप का वैकेंसी। यह वीडियो जो हमारी अप्रेंटिसशिप के लिए निकाली गई है, स्पेशल अप्रेंटिसशिप, जो भी स्टूडेंट अभी तक अप्रेंटिसशिप नहीं किए हैं उन स्टूडेंट्स के लिए सुनहरा अवसर है अप्रेंटिसशिप करने के लिए। जो है रेलवे की तरफ से जो है रिक्रूटमेंट जो है निकाली गई है। साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की तरफ से जो है रिक्रूटमेंट निकाली गई है, जो दो चार दो अप्रैल 2024 को ही यह नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया। कार्मिक यह क्या कहते हैं, देखिए कार्मिक विभाग रायपुर मंडल, department of purse of personnel Raipur division, Raipur division के लिए जो है पर्सनल रायपुर डिवीजन के लिए जो है अप्रेंटिसशिप जो है निकाली गई। जो अप्रेंटिसशिप एक्ट हमारा जो है क्या कहते हैं अप्रेंटिसशिप जो ईयर रखा गया 24 और 25 के लिए जो है वैकेंसी यहाँ पर जो है निकाली गई। अलग अलग डिवीजन वाइज यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई, अलग अलग पोस्टों के लिए जो है वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई। इस वैकेंसी की पूरी डिटेल्स इस वीडियो में हम आप सभी को जो है प्रोवाइड करने वाले हैं। अगर हमारे वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। जो हमारी क्या कहते हैं इसमें बात करते हैं तो जो हमारी थ्रॉट वेबसाइट की बात करते हैं तो apprenticeship dot India dot O R G पर जो है क्या कहते हैं फॉर्म जो हमारा आवेदन होगा दो अप्रैल अप्रैल से फॉर्म आवेदन होना स्टार्ट होगा और एक मई तक इसकी लास्ट डेट जो है रखी गई है। जो है अप्रेंटिसशिप एक्ट जो हमारा एक्ट उन्नीस सौ इकसठ वन नाइन सिक्स वन की तरफ से जो निकाला गया है in Raipur division and wagon repair shop Raipur of S E C R against of the following night trade. अलग अलग ट्रेडों के लिए यहाँ पर जो है वैकेंसी आप सभी को जो है देखने को मिली। D M R sorry D R M office Raipur division के लिए जो निकाली गई है। इसमें ट्रेड की बात करते हैं तो हमारे जो ट्रेड के लिए अलग अलग ये कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर जो है आपको कैटेगरी वाइज भी जो पोस्टें आप सभी को जो है देखने को मिलेंगे कि, कि किस कैटेगरी में हमारी जो है कितनी पोस्टें यहाँ पर जो है निकाली गई हैं। तो वेल्डर ट्रेड जो हमारी फर्स्ट ट्रेड है welder trade gas and electrician, इसमें टोटल एक सौ इकसठ पोस्टें हैं। टर्नर की बात करते हैं तो चौवन पोस्टें हैं। फिटर में दो सौ सात पोस्टें हैं। इलेक्ट्रीशियन में हमारी दो सौ बारह पोस्टें हैं। स्टेनोग्राफर इंग्लिश में हमारी पंद्रह पोस्ट है, स्टेनोग्राफर हिंदी में हमारी आठ पोस्ट है। Computer computer operator and programming assistant में हमारी दस पोस्ट है। हेल्थ एंड सैनिटरी इंस्पेक्टर की में इसमें हमारी जो टोटल कितनी पच्चीस पोस्टें हैं। मशीनिस्ट में हमारी पंद्रह पोस्टें के लिए, डीजल मैकेनिक में हमारी इक्यावन पोस्टें निकाली गई हैं। Mechanic repair and air conditioning में हमारी इक्यावन पोस्टें हैं। Mechanic auto electric and electronics में हमारी जो है टोटल पैंतीस पोस्ट टोटल हमारी पोस्टों के लिए जो वैकेंसी निकाली गई आठ सौ चौवालीस पोस्टों पर जो है रायपुर डिवीजन के लिए जो है निकाली गई है।
इसमें जो वैगन वैगन रिपेयर शॉप में हमारी जो निकाली गई है रायपुर में, इसमें तो टोटल हमारी कितनी अलग अलग ट्रेड कैटेगरी वाइज भी इसमें भी जो पोस्ट है आप सभी को जो है देखने को मिलेंगी। इसमें हमारी जो पोस्ट निकाली गई ट्रे फिटर के लिए 110 पोस्ट है, वेल्डर के लिए 110 पोस्ट है, मशीनिस्ट के लिए 15 पोस्ट है, टर्नर के लिए 14 पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन के लिए 14 पोस्ट है, computer operator and programming assistant में हमारी चार पोस्ट है, स्टेनोग्राफर इंग्लिश में एक पोस्ट है, स्टेनोग्राफर हिंदी में जो हमारे एक पोस्ट है। टोटल 269 पोस्टों के लिए यहाँ पर जो है वैकेंसी आप सभी को जो है देखने को मिलेगी। यह जो बढ़िया गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो है इसमें अप्रेंटिसशिप करने से आपको एक बेनिफिट्स भी होगा। इसमें जब रेलवे की आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी उसमें जो है आपको जो है आरक्षण भी जो है मिलेगा। इसमें क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं तो जो हमारी क्या कहते हैं क्वालिफिकेशन जो निकाला गया है essential qualification and technical qualification की बात करते हैं तो इसमें टेंथ पास आउट कैंडिडेट मांगा गया। टेंथ अंडर टेन प्लस टू जो है पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए, उसमें मिनिमम कितना होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है होना चाहिए। आईटीआई जो है course in relative trades organise क्या होना चाहिए, आईटीआई ट्रेड जो है रिलेटेड ट्रेड से जो है आईटीआई आपके पास जो है होनी चाहिए। इसमें एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट जो है पंद्रह twenty five sorry fifteen year complete होनी चाहिए और ट्वेंटी ईयर तक जो है होनी चाहिए। जो है दो चार दो हज़ार चौबीस से एज जो है होनी चाहिए। इसमें जो रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाएगा five year S C S T candidate के लिए, ओबीसी कैंडिडेट के लिए थ्री ईयर और टेन ईयर जो है एक्स सर्विसमैन और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए जो है प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें जो कम्युनिटी दी गई है candidate should be born between जो जन्म दिया गया है ये जनरल के लिए दो हज़ार चार, दो हज़ार से दो हज़ार नौ के बीच, एससी कैंडिडेट के लिए उन्नीस सौ पंचानवे से दो हज़ार नौ, एसटी के लिए दो सौ पंचानवे से दो सौ नौ, ओबीसी कैंडिडेट के लिए दो सौ सत्तानवे से दो सौ नौ, पीडब्ल्यूडी और एक्स सर्विसमैन के लिए एक सौ नब्बे से दो हज़ार नौ के बीच में ही क्या होनी चाहिए, यह जो है जन्म तिथि जो है होनी चाहिए। इसमें जो हमारी ट्रेनिंग की बात करते हैं तो हमारी जो ट्रेनिंग रखी जाएगी वन ईयर की जो है इसमें ट्रेनिंग आप सभी को जो अप्रेंटिसशिप की एक वन ईयर की जो है ट्रेनिंग रखी जाएगी। इसमें जो सिलेक्शन होगा merit merit in the selection, merit based जो है इसमें सिलेक्शन होगा। दोनों का average taken the average of the percentage marks जो है टेंथ की मार्क्स जो है फिफ्टी परसेंट टेंथ का मार्क्स और जो आईटीआई रिलेटेड वेटेज जो है दोनों का वेटेज निकाल कर जो आपको क्या किया जाएगा, मेरिट जो है जारी की जाए। मेरिट बेस भी जो है क्या होगा, इसमें जो है सिलेक्शन होगा। इसमें डेट की बात करते हैं जो हमारा फॉर्म आवेदन होना स्टार्ट होगा यह दो अप्रैल से जो है फॉर्म आवेदन होना स्टार्ट हो गया और इसकी लास्ट डेट एक मई तक जो है रखी गई है। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।